एपिसोड की शुरुआत जुडित के नरेशन से होती है जुडित नीगन को याद करती है और हो ये पताने की कोशिश करती है कि वो लोग हर दिन मौत को देखते हुई जी रहे थे जिडित अपने पापर रिक को भी याद करती है और वो याद करती है कि रिक हमेशा माफ करने में यकीन किया करता था इसके बाद एपिसोट की शुरुआत हो जाती है नीगन अपने साथियों के साथ रेलवे स्टेशन को बनाने का काम कर रहा था कैली भी वहाँ पर काम कर रही थी और साथ ही साथ वो चारों और नजर भी रखे हुए थी कैली एजेकल के पास आकर उसे इशारी से बताती है कि दो गार्ड उन लोगों को घेरे हुए है जबकि चार गार्ड उन लोगों पर अंदर के और से नजर रखे हुए थे एजेकल पत्थरों के मलबे को ले जाकर एक और फिक देता है उसे वहाँ पर प्रिंसेस मिलती है प्रिंसेस को तभी एक आदमी टैलर डैविस दिखाई देता है प्रिंसेस टैलर डैविस के बारे में एजेकल को बताती है कि वो अदमी रेल यार्ट में काम किया करता था प्रिंसेस एजेकल को बताती है कि टैलर उन लोगों के काम आ सकता था नीगन पानी लेने के लिए एक जगे पर आ जाता है वेगना उसे आकर गार्ड की पोजिशन के बारे में बताती है नीगन एक मैप निकाल कर उसके उपर गार्ड की पोजिशन को मार्क करने लग जाता है और वो उस पैप को अपने पॉकिट के अंदर डाल लेता है तब ही जेकल नीगन के पास पहुँच जाता है और वो उससे मैप मागने लग जाता है नीगन को तभी एक और से एना की आवाज सुनाई देती है एना को कुछ टूपर्स परिशान कर रहे थे नीगन एना की प्रेगनेंट होने के बारे में सोचकर जिंतित हो जाता है और वो तुरती एक टूपर के पास चाक कर उसे कहता है कि वो अपनी वाइफ के बतले में एक्स्टर शिफ्ट करना चाता है कॉमन वेल कर टूपर नीगन की इस बात को मानने से मना कर देता है तभी एक और टूपर वहाँ पर पहुच जाता है और वो नीगन की बात को सुनकर उसके पेट में रैफल से जोर से वार करता है नीगन उसी वक्ट ट्रैक के उपर गिर जाता है एना नीगन को गिरते हुए देखती है और वो तुरती दौड कर नीगन के और आने लग जाती है टूपर तुरंती एना को पकड़ कर वहीं पर रोक लेता है एना जोर-जोर से नीगन का नाम लेकर चिलाने लग जाती है नीगन ट्रैक पर पढ़ा हुआ उसके और देखता रह जाता है जबकि जैकल चुप-चाप ये सब कुछ होता हुआ देख रहा था एरन, लीडिया, जैरी और एलाइसा चारों ही जंगल में फसे हुए थे उन लोगों के आसपास कुछ वॉकर्स आ जाते हैं एलाइसा लीडिया को उन वॉकर्स को मारने के लिए मना करता है लेकिन लीडिया तुरंती आगे बढ़कर वॉकर्स को मार डालती है एरन, वॉकर्स के नए रूप को देखकर बहुत ज़्यदा परिशान था वो उन सबी को ऐलर्ट रहने के लिए कहता है तब ही उन लोगों को अपने पास से कुछ आवाजा आती हुई सुनाई देती है कुछ ही देर में लीउक और जूल्स जंगल से निकल कर एरन और उसकी ग्रूप के पास पहुँच जाते हैं एरन और जैरी उन दोनों को देखकर बहुत खुश होते हैं और वो उन दोनों का इंटूडेक्शन लीडिया और ऐलैसा से करवाते हैं जेरी लियूक और जोल्स को बताता है कि वो लोग ओशन साइट के और जा रहे थे। लियूक जेरी और एरन को बताता है कि कॉमन वेल्ट के लोगों ने ओशन साइट के ओपर कबचा कर लिया है। एरन लूक के मुझे सुनकर चौक जाता है क्योंकि उसे कॉमन वेल्ट के अंदर के बदले हुए हालातों के बारे में मलूम नहीं था और वो अभी तक यही समझ रहा था कि कॉमन वेल्ट के लोग उन लोगों की मदद कर रहे थे लूक और जूल्स एरन को बताते है कि उन्हें कॉमन वेल्ट के साथ हुए उनके डील के बारे में कुछ भी पता नहीं है लेकिन वो इस बारे में कंफर्म है कि कॉमन वेल्ट के लोग उन लोगों को ढून रहे हैं और वो लोग उन्हें देखते ही मार डालेंगे अगले सीन में Commonwealth के हॉल को दिखाया जाता है Commonwealth के हॉल में Commonwealth के बहुत सारे लोग मौजूद थे और वहाँ पर योजीन के उपर कारवई का कारिक्रम चल रहा था पामिला वहाँ मौजूद सभी लोगों के सामने सेबस्टिन की डैद को याद करती है और बहुत बुरी तरह से रोने लग जाती है पामिला इस तरह से वहाँ मौजूद लोगों की सिंपती गेन करना चाहती थी योमीको योजीन को फेवर करती है योजीन योमीको को हिंट करता है कि वहाँ की जजज पामिला की साथ मिली हुई हो सकती थी और वो पामिला के favor में ही judgment दे सकती थी युमीको योजीन को याद दिलाती है कि वहाँ पर commonwealth की public भी मौजूद है और वो लोग योजीन का ही support करेंगे Max भी उस वक्त योजीन के साथ वहाँ पर मौजूद थी युमीको पामिला को बीच में ही रोग देती है और वो commonwealth के लोगों को बताती है कि सबस्टिन ने recording में अपने मूँ से खुद कबूल किया था कि लोटरी लोगों को बेखू बनाने का काम है पामिला जिसे चाहती है उसे ही लोटरी का winner बनाया जाता है पामिला ये सुनकर बहुत ज़दा गुसे में आ जाती है और वो जजज को कहने लग जाती है कि वो recording सबस्टिन की voice की नहीं थी पामिला जजज को clear करती है कि वो recording किसी और ने सबस्टिन की voice में बना कर उन लोगों के सामने पेश की थी ताकि सबी लोग सबस्टिन को गलत समझे पामिला जजज को कहती है कि योजीन और उसके साथियों ने मिलकर सबस्टिन के खिलाफ एक शडियंत रचा था जिसके कारण सबस्टिन मारा गया था वहाँ मौजूद पबलिक के अंदर लोटरी के बारे में सुनकर कानफुसी होने लग जाती है भीड मैसी एक और चिला कर कहने लग जाती है कि योजीन को रिहा कर दिया जाए अगले सीन में केरॉल और डेरिल दूर रहकर अलेकसेंडिया को वाच करते हैं वो सबी लोग आपस में मिलकर बात करते हैं कि पामिला उन लोगों को अलेकसेंडिया को बापस देनी की बात कर रही थी जबकि उसने अलेकसेंडिया को अपने आउटपूस्ट की रूप में कनवर्ट कर दिया था डेरिल और केरॉल को लगता है कि पामिला ने बच्चों को अलेकसेंडिया के अंदर बंदी बना कर रखा हुआ है डेरिल, कोनी, मैगी और केरॉल अलेकसेंडिया के अंदर सीवर के थू जाने की बात करते हैं डेरिल कोनी के साथ सीवर लाइन से वेट मिल के और जाने की प्लानिक मनाता है। मैगी केरॉल के साथ सीवर लाइन से होते हुए घर के अंदर जाने की प्लानिक मनाती है। रोशिता और गैबरियल को वो लोग ऐलेकसेडियो के बाहर नज़र रखने के लिए कहते हैं एक सीन में ऐलेकसेडियो के अंदर के मैस्कों दिखाया जाता है टैलर डैविस लंच ले रहा था एजेकल और नीगन उसके पास में आकर बैट जाते हैं और उसे अपना साथ देने के लिए कहते हैं टैलर उन दोनों की बातों को सुनकर उन लोगों को समझाता है कि वो लोग पहले भी वहाँ से बाहर डिकलने की कोशिश कर चुके हैं लेकिन इसमें वो लोग सफल नहीं रहे थे एजैकिल और नीगन उसको समझाने की कोशिश करते हैं कि इस बार ऐसे नहीं होगा और वो लोग पूरी तरह से आजाद हो जाएंगे टैलर उन दोनों का साथ देने से मना कर देता है तब ही दो टूपर्स नीगन के पास पहुँच जाते हैं और उसे अपने साथ चलने के लिए कहते हैं नीगन उन लोगों के साथ चलने से मना कर देता है और वो उन्हें पहले अपनी वाइफ एना के बारे में बताने के लिए कहता है टूपर्स नीगन की बात को नहीं सुनते और वो उसे जबरदस्ती उठाकर अपने साथ अपने बॉस की कैबिन में ले जाते हैं वहां मौजूद सुपर्वाइजर एक टूपर को क्लियर करता है कि उसकी मागी गई छुटी को नामजूर कर दिया गया है टूपर सुपर्वाइजर से कहता है कि उसका भाई बहुत ज़्यादा बीमार है और इसलिए उसे छुटी की बहुत ज़्यादा जरूरत है सुपर्वाइजर उसकी बात को हवा में उड़ा देता है और उसे क्लियर करता है कि उससे छुटी मागने के लिए डायरेक्ट उसके पास आना चाहिए था सुपर्वाइजर उस टुपर की ड्यूटी को एक्स्टेंड कर देता है और उसे तुरती वहाँ से जाने के लिए कहता है नीगन सुपर्वाइजर के सामने मौझूद था और वो दोरों की बीच की बातों को सुनकर मुस्करा देता है सुपर्वाइजर नीगन के सामने एक मैप को रख देता है ये वही मैप था जो कि नीगन ड्रॉ कर रहा था और वो मैप नीगन की जेब से रेल ट्रेक के उपर गिर गया था जो कि बाद में टूपर्स को मिल गया था सुपर्वाइजर नीगन से उस मैप के बारे में पूछने लग जाता है नीगन सुपर्वाइजर को बताता है कि वो उसके बारे में कुछ भी नहीं जानता और हो सकता है कि वो कोई ऐसा गेम हो जिसे कि वहां मौजूद लोग खेल रहे हो सुपर्वाइसर नीगन को क्लियर करता है कि उसे वेवकूफ ना समझा जाए क्योंकि वो मैप को बढ़ सकता है और उसमें उसके गार्ड की पोजिशन को क्लियरली मैचिन किया गया है सुपर्वाइसर नीगन को क्लियर करता है कि ये काम उसी के ग्रूप के एक आदमी का है सुपर्वाइसर नीगन को एक लीडर समझता था और वो उससे इस बारे में बात करता है सुपर्वाइसर नीगन से कहता है कि वो उसे एक आपशन देता है एना नीगन को अपने सामने देखकर चौंग जाती है एना नीगन से सुपरवाइजर के बारे में बात करती है नीगन एना को समझाने की कुशिश करता है कि वो उसे गलत ना समझे क्योंकि वो जो कुछ भी कर रहा है वो सभी लोगों के भले के लिए कर रहा था अगले सीन में डेरिल को सीवर लाइन में उतरते हुए दिखाया जाता है डेरिल और कोनी सीवर लाइन से होते हुए आगे के और बढ़ने लग जाते हैं इधर मैगी और केरॉल भी सीवर लाइन से होते हुए एक टूपर के आँख बचाकर बिल्डिंग के अदर खुश जाते हैं मैगी और केरॉल बिल्डिंग के उपर पहुँच जाते हैं उन लोगों को वहाँ पर एक टूपर दिखाई देता है केरॉल उस टूपर को बेहोश कर देती है और वो दोनों उस टूपर को खीच कर एक और कर देते हैं अगले सीन में एरन और उसके पूरे ग्रूप को दिखाया जाता है। वाकर्स उन लोगों के पास अभी तक आ रहे थे। और वो सबी लोग बिलकर उनका सामना कर रहे थे। लियूक उन लोगों को बताता है कि कॉमन वेल्ट के लोगों ने ओशन साइट के उपर हबला कर दिया था। ओशन साइट के लोग उन लोगों का सामना कर रहे थे। और रेचल ने लिूक और जूल्स को बाकी लोगों को अलर्ट करने के लिए वहाँ से भीज दिया था। एरन उन लोगों को बताता है कि उन लोगों के निकल आने के बाद उन लोगों के बाकी ग्रूपी अलेकसेंट्रिया के और मुव करने वाले थे। वो सबी लोग Alexandra की और जाने की प्लानिंग बनाते हैं लियूक उन लोगों को अलर्ट करता है कि टूपर्स अभी भी उन लोगों के पीछे हो सकते थे तब ही उन लोगों को मोटर सैकल के आवास सुनाई देती है और वो लोग टूपर्स को देखकर अपनी गाड़ी के पीछे छिप जाते हैं उन लोगों को तब ही वाकर्स का एक होड अपनी और आता हुआ दिखाई देता है लीडिया को एक आइडिया आता है अगले सीन में यूजीन को दिखाया जाता है जो कि प्रिजन के अंदर बंध था यूजीन उस वक्त अपने उपर होने वाले फैसले का इंतजार कर रहा था यूमीको और मैक्स उस वक्त यूजीन के पास ही मौजूद थे यूजीन को पता था कि फैसला उसके खिलाफ होने वाला है और उसे मार दिया जाएगा वो मैक्स को इस बारे में समझाने की कोश़िश करता है यूमीको मैक्स से कहती है कि वो लोग मरसर की हलप ले सकते थे और उसे Pabella की बातों को बता कर यूजीन को बचा सकते थे मैक्स योमिको को समझाने की कोशिश करती है कि मरसर ने हमेशा Pabella का साथ दिया है और वो Commonwealth के खिलाप कुछ भी नहीं करेगा योमिको फिर भी मैक्स को एक पार मरसर के हेल्प लेने क्लेने के लिए कहती है और वो पहले ही उनके दोस्तों को उनसे बहुत दूर कर चुकी है जिसमें प्रिंसेस भी शामिल थी युमीको मरसर को समझाने की कोशिश करती है कि अब यूजीन मारा जा सकता था मरसर जानता था कि उसकी बहन मैक्स युजीन को पसंद करती है लेकिन वो फिर भी पामिला के खिलाफ कुछ भी नहीं करना चाहता था वो युमिको को इसके लिए मना कर देता है युमिको मरसर को बार बार कहती है कि वो चाहे तो कामन वेल्ट के लोगों के सामने पामिला के खिलाफ गवाई दे सकता था कामन वेल्ट के सबी लोग मरसर को बहुत ज़दा मानते थे और वो उसकी पूरी बात में विश्वास करते थे लेकिन मरसर इस मामले में युमिको का साथ देने से मना कर देता है और वो युमिको को वार्ण करता है कि उसे युजीन को ले जाने में देर हो रही है इसलिए युमिको को वहां से तुरंती चले जाना चाहिए युमी को फ्रस्टेट हो जाती है और वो उस जगे से चली जाती है अगले सीन में केरॉल और मैगी को दिखाया जाता है उन लोगों ने टूपर को ले जाकर अपने साथ एक छोटे से रूम में बंद कर लिया था उन लोगों को टूपर के रेडियो से वहाँ होने वाली एक्टिविटी सुनाई दे रही थी ड्रेट टीम को बुलाया जा रहा था मैगी केरॉल के साबने अफसूस जायर करती है कि उसे हर्शल को इस दुनिया में लाने का कोई भी हक नहीं था क्योंकि वो उसे वो नहीं दे पा रही थी जो कि वो डिसर्व करता था केरॉल मैगी को समझाने की कोशिश करती है कि वो लोग फ्यूचर को बनाने की कोशिश कर रहे थे जिसके लिए हर्शल का उन लोगों के साथ रहना जरूरी था तब ही उन लोगों को एक बच्चे की आवास सुनाई देती है नेक्स सीन ट्रेंड ट्रेक का था एजेकल और नीगन वहाँ पर काम कर रहे थे एजेकल नीगन के पास पहुसता है और उसे मैस से ले जाये जाने के बारे में बात करता है नीगन एजेकल की बातों को हवा में उड़ा देता है एजेकल नीगन को क्लियर करता है कि वो अभी भी उसका दोस्त नहीं है क्योंकि उसने उसके साथ जो भी किया है वो एजेकल अभी तक भूल नहीं पाया है एजेकल इस वक्त अपने बड़े बिटे वेंजामिन को याद कर रहा था जो कि नीगन के कारण मारा गया था नीगन एजेकल को क्लियर करता है कि वो अपने रास्ते को खुद देखे क्योंकि नीगन जानता है कि उसे आगे क्या करना है नीगन इसके बात सुपरवाइसर के पास पहुँच जाता है और वो उसे कदार का नाम बताने के लिए त्यार हो जाता है अगले सीन में डैर्ल और कोनी को दिखाया जाता है जो कि अभी भी सीवर लाइन में थे और वो वाकर्स का सामना कर रहे थे नेक्स सीन में कउमनवेल के खौल को दिखाया जाता है युजीन को फैसले के लिए लाया जाता है जज युजीन से आफ़ी बाद बोलने के लिए कहती है और युजीन सभी लोगों के साफने एडमिट करता है कि वो सबस्टिंट की डेफ thi के लिए जम़ेदार था योजीन उन लोगों को समझाने की कोशिश करता है कि अगर उनमेंसे एक आदमी भी नयाय के लिए खड़ा हो जाए तो वो पूरी दुनिया को बदल सकता है जज योजीन को मृत्यो डंड का फैसला सुना देती है और वो उसे उसी वक्ट डंड देने के लिए कहती है मैक्स और योबिक को जज के इस फैसले को सुनकर परिशान हो जाते हैं अगले सीन में जैकल को सोते हुए दिखाया जाता है उसे टूपर्स उठा देते हैं टूपर्स बाकी सोई हुए लोगों को भी उठा कर एक कामन जगे पर लेकर आ जाते हैं सुपर्वाइसर उन सभी लोगों का वहाँ पर वेट कर रहा था सुपर्वाइसर उन लोगों को क्लियर करता है कि उसे उन लोगों के बीच में छिपे हुए गदार के बारे में पता चल चुका है और अब वो, उस गद्दार को लोगों के सामने इस तरह से सजा देना चाहता है, ताकि कोई भी आगे उन लोगों के साथ गद्दारी ना करे, इजेकल सुपर्वाइजर के मुँऊ से ही सुनकर परिशान हो जाता है, तभी टूपर्स नीगन को सामने लेकर आजाते हैं, इजे नीगन को बहुत बारा गया था, सबी टूपर्स उसके सामने गन लेकर तयार हो जाते हैं, तबी सुपर्वाइसर एना को रोते हुए देखता है, और वो तुरंती उसे लाइन से बाहर निकाल कर, नीगन के बाजू में लाकर खड़ा कर देता है, सुपर्वाइसर वहां सबी लोगों को क्लियर करता है कि यहां पर कोई भी शहीद बनने के लिए नहीं आया है, और वो एना को नीगन के आखों के सामने मारेगा, ताकि नीगन को उसकी मौथ को देखकर यह एहसास हो कि उसने जो भी किया है, वो गलत किया है, सबी टूपर्स एना को अपने दिशा इजेकल सिचूशन को देखता है और वो भी डीगन और एना के साथ साबने आकर खड़ा हो जाता है, वो सपर्वाइसर को क्लियर करता है कि वो भी उन लोगों के खिलाफ काम कर रहा था, इजेकल को देखकर उसकी सबी साथी भी लाइन से बहर आकर उन लोगों के पास हो जाते हैं पैलर डेविस भी अपने साथियों के साथ उन लोगों के साथ आकर खड़ा हो जाता है बाकी पचे हुए प्रिसनर भी उन लोगों का साथ देते हैं और वो सभी लोग सामने आकर खड़े हो जाते हैं सुपर्वाइजर प्रिसनर्स को इस तरह से देखता है और बह चुटियां कैंसल कर दी थी, वो डूपर सोच पर पढ़ जाता है, और वो अपने सभी साथियों को समझाता है, कि उन लोगों को प्रिजनर्स का साथ देना चाहिए, सुपर्वाइजर ये देखकर तुरंदी कैली को अपने कपजे में कर लेता है, तभी डेरिल कोरी के साथ व उन्हें वहाँ पर हर्शल मिलता है, हर्शल मेगी को देखकर बहुत जदा खुश हो जाता है, मेगी हर्शल और केरॉल के साथ घर से बाहर निकलाती है, उन लोगों कोई मुलाकात वहाँ पर रोशिता से होती है, रोशिता हर्शल से बाकी बच्चों के बारे में कोई भी न नहीं है रोशिता ये सुनकर परिशान हो जाती है अगले सीन में एरन और उसके पूरे ग्रूप को दिखाया जाता है वो लोगों ने अपनी पूरी बॉड़ी के उपर जॉबीज के गट को लगा लिया था और अफो लोग जॉबीज के ग्रूप में शाविल होकर वो लोगों सुपर्वाइसर के पास लेकर आ जाती है और उसे दिखा कर उसे कोको के बारे में बताने के लिए कहती है सुपर्वाइसर रोशिता को देखकर उसे बताता है कि अब उसे कुछ भी मिलने वाला नहीं था रोशिता बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और वो जॉब से बैक को हटा देता है और वो उसके हतकडियों को भी खिलवा देता है योजीन मरसर को इस तरह से देखकर चौक जाता है जबकि मरसर योजीन को क्लियर करता है कि वो अब उसके साथ है